आज विरेन सरूप कॉलेज ओफ मैनेजमेंट स्टेडीज मेक्रावबरज कानपूर में एमरतकाल विमर्ष विक्सित भारत एड़डरेड 2047 का आयोजन करके विद्यारतियों को आने वाले कल कोशशक्त बनाने और युवा नितरत और नवाचार का पोशन करने की शिक्षा के प्रती प्रेरित करने की बात कही जिसमें AICTE के प्रमुक वक्ता एवं आवोक इंडिया ग्रूप के प्रेसिडेंट प्रवीन कुमार दिवेदी जी ने चात्रों को आने वाले कल कोशशक्त बनाने युवा नितरत और नवाचार का पोशन कराने है तू चात्रों का ध्यान क इंडित किया उनोंने चात्रों को आने वाले भविश को मजबूत धाचे में ढालने के सला दी और साथ में नितरत प्रवंदन को प्रभावशाली बनने के कई शोतों का वर्णन किया कारेकरम की शुरुआ डॉक्टर व्रेन स्वरूप मैमोरेल ट्रस्ट की चेर परसन डॉक्टर मिनी स्वरूप जी एवं ट्रस्ट की सचीव डॉक्टर अलक्षिक देद स्वरूप जी वा संसान गिनिदेशी का डॉक्टर गौरी सिंग गौर जी ने दी प्रजिलित करके किय इस समारों में छाच छात्राओं ने विशेशक वक्ता प्रवीन कुमार दिवेदी से अमरितकाल विमर्श विक्षित भारत अट दरेट 2047 से जुड़े तत्यों पर भी पूस्ताच की और बलचल के समारों में हिस्सा लिया मोहिश्रीवास्ताव अशी पांडे शुति अगरवाल स्वेता सकसेना तनुशरी बनर जी प्रिया मिश्रा प्रिया वोरा वंशिका रावत सीमा सुञ्ग अलका मिश्रा सुनिल शर्मा शिवराठावराविंद वर्मा समच्छ छात्राएं उपस्थित रहे देखे खास पुड क्वार्सक्राविन चार्फिडियल इसे डिर्फिछ इच लंग प्रीनियट स्क्षिशन गरोंटेस्टा फंग शितनाफिग अीजर इच्छिशन इडि िडिडियलों जिय दिडिड खेग इच्छिटर अबोलह तुम धुछ कौल भीनिय इसे और सिरी इच्छिट प्री मेरा नाम डॉक्टर गौरी सेंग गौर है मैं डारेक्टर विरेन सुरूप कॉलेज ऑफ मानेजमेंट स्टडीज की हूँ और आज का कारिकरम विक्सित भारत पे है अमृत काल विमर्ष विक्सित भारत 2047 पे यह आज हमने बच्चों के लिए यूथ के लिए एक कारिकरम रख प्राइम मिनिस्टर सर ने जो हम लोगों को विक्सित भारत 2047 टार्गेट दिया है इंडिया को डेवलप्टेशन बनाने के लिए हम अपने बच्चों को भी बता पाए कि क्या है और उसमें उनकी महत्वपून भूमिका है बच्चों के वक्ता के रूप में मिस्टर प्रव बढ़ कर भारत को एक विक्सित देश बनाने में अपनी महत्वपून भूमिका वक्ता तो एक ही है हमारे में जो स्पीकर है वो मिस्टर प्रवीन तिवेदी है यह हमारे ही कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं बच्चों को बस यही कहना चाहूंगी क्यूंकि अनुरेबल प्राइम मिनिस्टर सर ने हम लोगों को बोला कि 2047 एक विक्सित भारत है होना ही चाहिए और यह विक्सित भारत तभी बन पाएगा जब यह हमारे बच्चे आगे बढ़कर अपने पूरी तरह से अपना सपोर्ट देंगे और एक अच्छे नागरिक बन पाएंगे और हमें प्राउड होगा इन बच्चों पे और अपने देश पे